Good morning. CIVIL ENGINEERING GROUP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आप लोगों को हम design of a SEPTIC TANK के बारे में पूरी जानकारी देंगे। प्लान की जानकारी, सेक्शन, डिज़ाइन, कैलकुलेशन, तमाम चीज़ों की जानकारी आपको हम देने वाले हैं। जैसा कि आप जान रहे हैं देश में लॉकडाउन चल रहा है, तो आप घर बैठे कुछ सीखें, इसके लिए हम वीडियोस लेके आ रहे हैं कंप्यूटर के माध्यम से। लाइव क्लास अभी आपको नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि कॉलेज बंद है। कॉलेज जैसे ही ओपन होंगे फिर आपको हम लाइव क्लास देने लगेंगे। तो आज के वीडियो में चलिए हम सीखते हैं SEPTIC TANK के बारे में। उसके पहले आपसे कहेंगे नए यूजर्स के लिए कि अगर आप जो है नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि मेरा और बेल बटन को दबा दें ताकि मेरा आने वाला हर वीडियो आप तक जाए। तो चैनल को ज़रूर एक बार सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो चलिए सीखते हैं SEPTIC TANK के बारे में। जैसा कि आप देख पा रहे हैं आपके सामने स्क्रीन पर detail of a SEPTIC TANK का प्लान आपको आपके पास है, ठीक है। ये प्लान है, इस प्लान में ये वाल हो गई, चारों तरफ से वाल है, ये इनलेट पाइप है और ये आउटलेट पाइप है। ये आउटलेट हो गया और ये इनलेट हो गया, ठीक है। इसकी वाल 25 सेंटीमीटर की रखी जाती है, क्योंकि जो है हमारे यहाँ अगर ट्रेडिशनल ब्रिक यूज़ करते हैं तो, और अगर अगर ट्रेडिशनल ब्रिक नहीं यूज़ करते, फर्स्ट क्लास ब्रिक यूज़ करते हैं उन्नीस इंटू नौ इंटू नौ सेंटीमीटर का, तो आप जो है वाल 20 सेंटीमीटर का भी ले सकते हैं, ठीक है। तो आप जो है इसको देखिए, ये प्लान है, इसमें इनलेट, ये आप बफल वाल हो गया, आरसीसी बफल वाल मैंने इसको लिया है, ठीक है। और ये आपको हो गया मैन होल, 0.5 मीटर डायमीटर का ये क्या है आपका है, मैन होल है ये, ठीक है। और ये जो है ब्रिक से बने हुए हैं, चारों तरफ ब्रिक का वाल है, ये ब्रिक से कोई चीज़ बनती है उसको काटा जाता है, तो दिखाने के लिए किस चीज़ से बना ये सिंबल दिए जाते हैं, ये ब्रिक का सिंबल है। तो ये प्लान है, आप देख लिए होंगे। ये प्लान से बफल वाल की दूरी एल बाई फाइव होती है। प्लान से बफल वाल की दूरी कितनी होती है, एल बाई फाइव होती है, ठीक है। तो ये प्लान हो गया। हमने इसके बेस को, प्लान का जो बेस था नीचे जो कंक्रीटिंग मैंने की है वो ज़्यादा किया था, उसके अंदर से मैंने वाल उठाया है सेफ्टी के लिए। आप चाहें तो ये कर सकते हैं। तो अभी ये प्लान की जानकारी देख लीजिए। जो भी बच्चे CIVIL ENGINEER हमारे हैं या CIVIL ENGINEERING कर रहे हैं या कर चुके हैं या ड्राफ्ट्समैन सिविल हो, आईटीआई कोर्सेज हो, उस सारे लोगों को इतनी जानकारी होती है कि प्लान कैसे बनाते हैं। तो ये आपको दे दिया प्लान की जानकारी, आप इसके माध्यम से प्लान बना सकते हैं। अब आपको ये डायमेंशन अंदर दिख रहे होंगे कि इसकी लंबाई मैंने लिया है 2.3 मीटर, चौड़ाई मैंने लिया है 0.9 मीटर। तो ये जो लंबाई और चौड़ाई है SEPTIC TANK की, ये जो है कैलकुलेशन, कैलकुलेट करके प्राप्त की जाती है, नंबर ऑफ यूजर्स पर डिपेंड करता है और कितना दिन के लिए SEPTIC TANK का डिज़ाइन किया जा रहा है इस बात पर ये डिपेंड करता है। तो हमने जो डिज़ाइन किया है आज, वो हमने 20 यूजर्स के लिए एक साल के लिए SEPTIC TANK का डिजाइन किया। जो प्लान आप देख पा रहे हैं, हम कैलकुलेशन करके आपको बताएँगे हम, तो वो, वो जो है 2.3 मीटर जो है और जो है 0.9 मीटर चौड़ा, ठीक है, और जो है गहरा 1.3 मीटर विथ फ्री बोर्ड, ये मैंने 20 यूजर्स के लिए वन एक साल के क्लीन इंटरवल के लिए डिजाइन किया है। आपको नीचे हम कैलकुलेशन बताने वाले हैं, उसके पहले आप प्लान देख लिया, आप सेक्शन देख लीजिए। देखिएगा सेक्शन बनाना आपको आता होगा, वॉल से वॉल ट्रांसफ़र हुआ है, बफल वॉल से बफल वॉल ट्रांसफ़र होगा, इस वॉल से ये वॉल ट्रांसफ़र। यही वो बाहर के चीज़ निकली हुई है, प्रोजेक्ट है जो आपको हम बता रहे थे अभी। देखिएगा ये ज़्यादा भी लिया गया है, बाद में उसके अंदर से वॉल को उठाया गया है। सेक्शन में देख लीजिएगा, सेक्शन में स्लोप होता है, floor slope five percent to ten percent, मतलब इधर ज़्यादा होगा इधर कम होगा, आसान शब्दों में समझे तो। वॉल अपनी आप ले लिया, इसके हाइट डिपेंड करती है कैलकुलेशन पर, तो मेरा कैलकुलेशन जो आएगा इस पर ये डिपेंड होगी। ये कैलकुलेशन ऐसे नहीं हुआ है, कैलकुलेट करके आया, मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए यहाँ देख लीजिए बफल वाल हो गया, ये स्लज के ऊपर कितना रहेगा, स्लज के अंदर कितना रहेगा, ये भी इसका भी है, हम आपको बताएँगे, ठीक है। ये आपको इनलेट पाइप हो गई, ये आउटलेट पाइप हो गई। ये पाइप यहाँ से, ये टोटल यहाँ से यहाँ 0.5 मीटर है, ये भी 0.5 मीटर है, बट ये स्लज के अंदर जीरो, ये जो है दो सौ, ढाई सौ एम से लेकर छः सौ एम के बीच होता है, और ये स्लज के अंदर दो सौ से, दो सौ एम एम से लेकर पाँच सौ एम के बीच ये होता है। ये आपको देख रहे हैं यहाँ तक पानी भरा होगा, यहाँ तक जो आपका स्लज जो होता है वो भरा होता है, लिक्विड जो है यहाँ तक क्या होता है वो भरा होता है। इसके ऊपर ये जो स्पेस आप देख रहे हैं इसको बोलते हैं फ्री बोर्ड। फ्री बोर्ड में गैस भरी होती है, इसमें गैस भरा होता है सॉरी, और ये वेंट पाइप के जरिए बाहर निकलता है। तो ठीक है, ये मैन होल का ढक्कन है जिसके क्लीन इंटरवल के बाद यानी जब भर जाता है टैंक तो इसकी सफाई की जाती है। एक्चुअल में टैंक कभी ख़राब नहीं होते हैं। टैंक जो है अगर लीक ना करे, मतलब कहीं से लीकेज ना हो, तो ये टैंक हमेशा चलते हैं, बस इसको सफाई की ज़रूरत पड़ती है। लीक ना हो इसके लिए हमको इसका डिज़ाइन करते वक्त rich cement mortar M twenty जो, जो होता है कंक्रीट, उससे इसको नीचे बेस को कंक्रीट किया जाता है। ऊपर के जो है फ्लोर को भी जो है, ऊपर के छत को सॉरी रूफ जो होता है उसको भी एम फिफ्टीन या एम ट्वेंटी से इसको करना चाहिए। इसकी चिनाई वर्क जो है, मशीनरी वर्क जो होगा वन इस टू फोर से करना चाहिए, नहीं एक सीमेंट और चार बालू, इस तरह से इसको करना चाहिए। तो आप ये समझ गए होंगे, फ्री बोर्ड के आप समझ गए होंगे। ये फ्री बोर्ड एक्स्ट्रा दिया था, यानी इकतीस मेरे कैलकुलेशन में आया है, प्लस फ्री बोर्ड तीस सेंटीमीटर से लेकर पैंतालीस सेंटीमीटर ये रहेगा। अगर छोटा टैंक है तो ये तीस सेंटीमीटर, अगर बड़ा है तो पैंतालीस सेंटीमीटर। मैन होल हो गया, वेंट पाइप हो गया। वेंट पाइप यहाँ से यहाँ तक जो आपका आखिरी दो मीटर से कम ऊंचा ये नहीं होना चाहिए। तो आप प्लान आप समझ गए होंगे, देख भी लिया और सेक्शन भी आपने देख लिया। अब मेरी बारी आती है, देखिएगा यहाँ हमने इंग्लिश टाइप हो गया और ये आपको जो है देख लीजिए दोनों तरह के जो है आपको जो टॉयलेट सीट होते हैं वो मैंने आपको दिखाए हैं। टॉयलेट सीट हो गई, टॉयलेट सीट है, इसके डायमेंशन भी यहाँ पर हैं ताकि आपको टॉयलेट देने के बाद ये समझ आ जाए कि आप जहाँ पर से टॉयलेट देने हैं उसमें कितनी स्पेस बाद में बचेगी, इसका पूरा डायमेंशन भी हमने कर लिया है। और ठीक है, तो अब इसकी लेयर्स की बात करते हैं। लेयर्स में आपको पहले यही समझा देते हैं हम। देखिए इसके तीन लेयर्स होते हैं। सबसे नीचे वाला जो लेयर होती है उसको बोलते हैं स्टोरेज, उसके ऊपर लेयर होती है उसको बोलते हैं डाइजेशन, और सबसे ऊपर होती है उसको बोलते हैं सेडिमेंटेशन। ठीक है, ये तीन लेयर SEPTIC TANK के होते हैं। इन तीन लेयर्स को कैलकुलेट करके हम इसका यूजर की संख्या के आधार पर इसका कैलकुलेशन करते हैं कि SEPTIC TANK की लंबाई कितनी होगी, चौड़ाई कितनी होगी और इसकी ऊंचाई या गहराई कितनी होगी।
ठीक है, तो आप यहाँ देख लीजिए। अब चलिए इसको आपको तीन लेयर्स थे, लेयर्स मैंने बता दिए, सेडिमेंटेशन, डाइजेशन और स्टोरेज। ठीक है, अब ये कैलकुलेट करने के लिए देखिएगा, स्पेस फॉर स्टोरेज होता है 0.00021 metre cube per day capacity at 25 degree centigrade. तो एक यूजर्स के लिए एक दिन में आपको 0.00021 मीटर क्यूब स्पेस चाहिए। उसी तरह स्पेस फॉर डाइजेशन एक यूजर्स के लिए 0.033 मीटर क्यूब चाहिए। और स्पेस पर सेडिमेंटेशन की अगर बात करते हैं तो एक्स परसेंट एक और दो, यानी इन दोनों का एक्स परसेंट, एक्स परसेंट क्या है, यहाँ पर एक्स परसेंट यहाँ मेंशन है, देखिएगा। ये स्पेस पर सेडिमेंटेशन अगर 15 से 20 यूजर्स हो तो 25% लेंगे, 20 से 50 यूजर्स हो तो 50% लेंगे, 50 से 300 यूजर्स हो तो 90% लेंगे। ठीक है, और होटल एंड स्कूल बिल्डिंग हो तो इसके लिए डेफिनेटली 50% लेंगे, इससे कम नहीं लेंगे। ये स्पेस पर सेडिमेंटेशन हो गया, ये एक्स परसेंट हो गया। अब चलिए minimum width of septic tank 75 centimetre से ये कम नहीं होगा। SEPTIC TANK की जो चौड़ाई होगी वो 75 सेंटीमीटर से कम नहीं रखी जाती है। और इसकी अगर गहराई की बात करते हैं तो 100 मीटर से कम नहीं रखी जाती है, प्लस 30 सेंटीमीटर फ्री बोर्ड, 30 से 45 सेंटीमीटर क्या होता है, फ्री बोर्ड। तो फ्री बोर्ड 30 से 30 सेंटीमीटर से 45 सेंटीमीटर ये आपकी क्या होती है, फ्री बोर्ड होती है आपकी। ठीक है, तो ये आप SEPTIC TANK की फ्री बोर्ड कितनी होगी, 30 से 45 सेंटीमीटर आपकी ये फ्री बोर्ड होती है। देख लीजिए यहाँ, ये 45 सेंटीमीटर होगी। एक मीटर क्यूब अगर वॉल्यूम आता है तो 1000 लीटर की कैपेसिटी होती है, तो इससे किसी भी SEPTIC TANK की कैपेसिटी 1000 लीटर से कम नहीं होनी चाहिए। ठीक है, यहाँ चीज देख लीजिएगा, नोट में एक चीज मैंने डाला है, the capacity of the capacity of septic tank exceed 2000 litre then divided into two compartments. अगर किसी SEPTIC TANK की कैपेसिटी 2000 लीटर से एक्सीड करती है तो उसके टू कंपार्टमेंट्स होंगे, एक कंपार्टमेंट्स नहीं होंगे। अब देखिए आप यूजर के आधार पर कैसे कैलकुलेट करती है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप यहाँ से ध्यान से देखिए और सीखिए। तो लेयर्स नेम हो गया, लेयर्स नेम में क्या है, स्पेस फॉर स्टोरेज हो गया मेरे, स्पेस फॉर स्टोरेज के लिए हमने काउंट किया, यूजर्स की संख्या कितनी थी 20, देखिए मैंने 20 लिया है। एक यूजर के लिए कितना स्पेस चाहिए था 0.00021, वो मैंने लिया है। और 365 देखिए हमने क्या लिखा था, कैलकुलेशन फॉर 20 यूजर्स फॉर 1 ईयर। तो एक साल में कितने दिन होते हैं 365 या 366, तो 365 डेज मैंने लिया है, चूंकि एक साल के लिए डिजाइन कर रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि ज्यादा साल के लिए, 5 साल के लिए डिजाइन करें तो फाइव इंटू तीन सौ पैंसठ कीजिएगा, जो दिन आएगा यहाँ पुट कीजिएगा और उसको कैलकुलेट कर लीजिएगा। हमने फिलहाल इस अपने कैलकुलेशन को कैलकुलेट किया तो आया 1.33 मीटर क्यूब, ये स्पेस फॉर स्टोरेज आया। स्टोरेज फॉर डाइजेशन, फिर नंबर ऑफ यूजर्स कितने हैं मेरे 20 हैं, और 0.33 इसका क्या है यूजर्स के आपको जो है स्पेस चाहिए, तो 0.66 मीटर क्यूब हुआ, दोनों को मैंने जोड़ लिया तो 2.193 मीटर क्यूब आया। अब हमको क्या निकालना है, स्पेस फॉर सेडिमेंटेशन, तो एक्स परसेंट, एक्स परसेंट यहाँ से ले लेंगे हम, तो 15 से 20 यूजर यानी हमारे 20 यूजर्स हैं, तो इसको 25% हम यहाँ पर लेंगे।
तो देखिएगा 25 परसेंट हम यहाँ लेने वाले हैं इसका। तो देखिएगा 2.193 जो मेरा आया था यहाँ पर, देखिएगा कैलकुलेट करने के बाद दोनों तो 2.193 इंटू पच्चीस बाई हंड्रेड तो आया 0.548 मीटर क्यूब। अब हम तीनों को जोड़ लेंगे, यानी space for storage, space for digestion, space for sedimentation, तीनों को मैंने कैलकुलेट किया था, आया 2.733 मीटर क्यूब। एक्चुअल में यही टैंक का वॉल्यूम है, यही हमारे टैंक जो हम बनाएँगे उसका ये वॉल्यूम हो गया है, मीटर क्यूब है, ये वॉल्यूम का वॉल्यूम का मतलब इसमें लंबाई, चौड़ाई और गहराई तीनों चीजें हैं, पुट है। तो हम आपको बताए थे अभी कि SEPTIC TANK की चौड़ाई पचहत्तर सेंटीमीटर से कम नहीं, गहराई एक मीटर से कम नहीं, यहाँ काम आने वाली है। देखिएगा एल गुने बी गुने एच बराबर two point seven four one metre cube, तो एल बराबर एक्स मानेंगे, ठीक है, तो मुझे नहीं पता, बी बराबर हमको पचहत्तर सेंटीमीटर से कम नहीं लेना है, तो हमने यहाँ क्या लिया, नब्बे लिया है, पॉइंट नाइन जीरो मीटर लिया है, और गहराई हमको पता है एक मीटर से कम नहीं, तो हमने one point three zero metre लिया है। तो ठीक है, इन दोनों को मैंने कैलकुलेट किया था, one point one seven metre square आया, ठीक है। अब आपको पता है इतना मैथ तो आप तो जानते ही होंगे एक्चुअल में कि जो है two point seven four one metre cube है, इसको मैंने भाग दिया 1.17 मीटर स्क्वायर से, तो मीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर कट गया, मीटर बच गया, यह आया 2.34 मीटर। और वेयर यहाँ देखिएगा एल बराबर 2.34 मीटर, बी बराबर 0.90 मीटर और डेप्थ बराबर क्या हुआ, डी बराबर मेरा हो गया 1.2 मीटर प्लस फ्री बोर्ड। ये मेरा कैलकुलेशन आ गया, यही SEPTIC TANK का हमने यहाँ पर लिया है। देखिएगा लंबाई हमने लिया 2.3 मीटर, चौड़ाई हमने लिया है 0.9 मीटर और यहाँ पर गहराई 1.3 मीटर मैंने लिया है, मतलब 130 सेंटीमीटर आपकी जो इसकी गहराई हो जाती है, यहाँ से यहाँ 230 सेंटीमीटर इसकी लंबाई होती है और 90 सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई होती है। मैंने आपको कहा था कि मैंने कैलकुलेशन करके इसको बनाया है, तो वही कैलकुलेशन करके मैं आपको दिखाया कि कैसे इसको मैंने डिज़ाइन किया है। तो I hope कि आप कैलकुलेशन समझ गए होंगे। यहाँ पर इसको ध्यान से इस पोर्शन को आपको देखना है और इसको समझना है, तो कैलकुलेशन आपको समझ में आ गया होगा कैसे करना है, ठीक है। अब देखिएगा ये मैंने कैलकुलेशन यहाँ पर कर लिया। ये पिछले लेक्चर में एक बच्चे ने हमसे ये सवाल किया था, एक्स परसेंट सवाल किया था मुझसे, तो जो मैंने आपको बता दिया एक्स बराबर ये मैंने निकाल दिया, तीनों मैंने क्लियर करके निकाला है, तो आपको किसी प्रकार का समझने में कोई कठिनाई ना हो, इसका बात का मैंने पूरा पूरा ध्यान रखा है। तो I hope कि आप यहाँ तक समझ गए होंगे। देखिएगा एक चीज़ और है, इसको कैलकुलेशन करने से पहले एक चीज़ को और जानना है, नोट देखिएगा, length not less than two times of width and not exceed than four times of width, मतलब SEPTIC TANK की लंबाई उसके चौड़ाई के दुगुना से कम नहीं और चार गुना से चार, चार, चार गुना से ज़्यादा नहीं। SEPTIC TANK की लंबाई उसकी चौड़ाई के, ठीक है, SEPTIC TANK की जो लंबाई होगी उसके चौड़ाई के दो गुना से कम नहीं होगा और चार गुना से ज़्यादा नहीं होगा। तो यहाँ देख लीजिएगा SEPTIC TANK मेरा है नब्बे सेंटीमीटर, इसका दो गुना कितना हुआ एक सौ अस्सी, तो ये टू पॉइंट फाइव फोर है, यानी बड़ा है, मतलब उससे ज़्यादा है, एक सौ अस्सी से एक कम नहीं होना चाहिए था लंबाई चौड़ाई के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये आपको कैलकुलेशन ठीक है, और जो चार गुना से ज़्यादा भी ये नहीं है, चार गुना से ज़्यादा आपको होगा एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, तीन सौ साठ होगा। देखिए यहाँ दो सौ तीस ही है, चौंतीस है, तो ये आपको ये समझ में आया कि ये सही है, कैलकुलेशन सही है। अगर ये दोगुना से नीचे जाएगा या चौगुना से ऊपर जाएगा तो कैलकुलेशन को आपको सुधारना होगा। तो I hope कि आप यहाँ तक समझ गए होंगे।
अब चलिए इनलेट एंड आउटलेट पाइप के हम थोड़ा जान लेते हैं। आपको बताया था, देखिएगा इसकी जो है आप सबसे पहले जान लीजिए, ये आपको एल्बो पाइप हो या टी पाइप हो, ये सौ एम डायमीटर का होगा, ठीक है। और जो है इसका होगा स्लज के अंदर मैंने बताया था 250 से लेकर 600 एम एम होगा, लिक्विड लेवल के अंदर होगा। और आउटलेट पाइप का आपका जो होगा टाइप्स ऑफ, देखिएगा यहाँ जो है आउटलेट पाइप्स आपका क्या होगा, देखिएगा यहाँ 200 से लेकर 500 एम एम के बीच होगा। तो जो मेरा आउटलेट पाइप है वो जो है 200 से लेकर 500 एम एम नीचे होगा, और जो इनलेट पाइप है मेरा वो 250 से लेकर पाँच छः सौ एम एम के बीच होगा। मैंने आपको अभी समझाया था। ये आपको हो गया इनलेट पाइप। तो डायमीटर कोई पूछता है कि कितना होना चाहिए इनलेट और आउटलेट पाइप का, तो 100 एम एम डायमीटर ये इसका होना चाहिए, ये आपको याद करना है। चलिए बफल वाल के बारे में आप बता देते हैं। बफल वाल देखिए आरसीसी होगा, ठीक है, और जो है आरसीसी वाल होता है बफर वाल, और इसको एल बाई फाइव पर आपको बताया था मैंने प्लेस किया जाता है, ठीक है, इनलेट से, ठीक है, एल मतलब लेंथ ऑफ वाल होता है, ठीक है, लेंथ ऑफ टैंक, टैंक की लंबाई जो होती है उसको एल, एल से डिनोट करते हैं। और देखिएगा ये क्या होगा, स्लज के जो ऊपर होगा वो 150 एम होगा और 400 से 700 एम स्लज के, स्लज के नीचे होगा। तो ये जो होता है, ये जो नीचे ऊपर होगा ये 150 एम होगा, नीचे कितना होगा 400 से लेकर 700 मिलीमीटर ये नीचे होता है, स्लज के अंदर होगा, जो यहाँ सेक्शन में दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। तो I hope कि आप इसको समझ गए हैं, इसको और भी डीपली आप लोग पढ़िएगा, ठीक है। एक चीज़ और आपको बोलते चलें कि हम इसको पहले से इसलिए टाइप कर लेते हैं कि अगर इस वक्त टाइप करेंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा और आपको हमको अपलोड करने में दिक्कत होगी और आपको जो है देखने में कठिनाई होगी। इसके वजह से हम इसको ध्यान से जो है करते हैं कि ज़्यादा लंबा ना। देखिए थिकनेस कितना जो हमने लिया है पचास एम से सौ एम, ये सब याद रखना। ये देखिए टेक्निकल चीज़ें हैं, जहाँ जहाँ ये सब चीज़ें हैं ये आपको एकदम हम याद कर लेनी है, ठीक है। ये तब तमाम चीज़ों को आपको याद कर लेना है। तो इसकी थिकनेस कितनी होगी, वाल की जो हमने आरसीसी वाल बफल वाल लिया उसकी थिकनेस कितनी होगी, 50 मिलीमीटर से 100 मिलीमीटर, 50 एम से लेकर 100 एम तक। रूफ स्लैब को देख लेते हैं, देखिएगा टॉप में रूफ स्लैब बनाते हैं, आरसीसी बनाते हैं, ये इसकी थिकनेस कितनी होती है, पचहत्तर एम एम होगी। इसकी थिकनेस पचहत्तर से लेकर कितनी होगी, सौ एम एम के बीच होगी, ठीक है। और इसका जो पूरा होगा छह सौ एम एम इंटू चार सौ पचास एम एम होगा, ठीक है। वेंट पाइप की जहाँ तक बात करते हैं तो ये गैस के लिए काम आता है, गैस निकालने का आपको मैंने बताया था जी। और ये 50 से लेकर सौ एम एम डायमीटर का होगा, ठीक है। और इसको इसके कितना होगा, ये ऊपर कितना लिखा, मिनिमम आपका जो होगा ग्राउंड लेवल से कितना ऊंचा होगा, दो मीटर ऊंचा होगा। ये सबको आपको याद कर लेना है और समझना है। और इसके ऊपर में जो मस्कीटो प्रूफ वायर मैश लगा होगा, इसके मस्कीटो प्रूफ क्या होगा, वायर मैश इस पर लगा होगा। यहाँ देखिए ये आपका हो गया, यहाँ से दो मीटर ये होगा, इस पर मस्कीटो प्रूफ वायर मैश आपको इस पर लगा होगा। ये आपको आपकी जानकारी मैंने इस पर दे दी। टॉप रूफ, रूफिंग स्लैब की जानकारी भी मैंने आपको दे दी, पूरा डिटेल से मैंने हर चीज़ को आपको, हर पाइप की जानकारी, हर चीज़ों की जानकारी, चाहे वो इनलेट पाइप हो, आउटलेट पाइप हो, बफल वाल हो, रूफ स्लैब हो, सब चीज़ की जानकारी आपको क्लियरली मैंने यहाँ पर दी है। देखिए यहाँ ये आपको जो है वेस्टर्न टाइप हो गया। देखिए गुल्ली ट्रैप, आप नाम सुने होंगे, गुल्ली ट्रैप आपको पी, पी शेप का यहाँ पर है, क्यू शेप का है और एस शेप का है। ये गुल्ली ट्रैप का काम है आने वाली अंदर गैसों को रोकना। ऐसे आप SEPTIC TANK जब भी आप देखते होंगे, देखते होंगे इसमें पानी भरा होता है, इसमें पानी भरा होता है, ठीक है। तो पानी भरा होता है, इसलिए पानी भरा होता है, जरूरी नहीं कि जो आपका कनेक्ट हो, जो इनके आउटलाइट पाइप से जो हमारा ये, ये जो यहाँ से जो कनेक्ट हो, ये टोटल ये कनेक्ट हो, इस पूरे पाइप में पानी भरा नहीं होता है, ये असल में गुल्ली ट्रैप के अंदर पानी भरा होता है। और देखिएगा यहाँ जिस सेक्शन में आप देखिएगा, यहाँ ला के हमने जोड़ा, तो ये जो अगर यहाँ गुल्ली ट्रैप में पानी नहीं रहेगा तो गैस इधर से आपके, आपको अनावश्यक रूप से गैस जाएगा और परेशान करेगा। इसलिए इसमें गुल्ली ट्रैप गैस से बचने के लिए गुल्ली ट्रैप लगा दिए जाते हैं ताकि गैस टॉयलेट के टॉयलेट सीट से बाहर ना निकले, टॉयलेट के अंदर ना जाए। तो उसी गैस को लगाने के लिए हम ट्रैप का यूज़ करते हैं। इसका है कि इतना दूर इसमें पानी भराता है, आने वाला गैस जो है ना वो नहीं, पानी को पार नहीं कर पाएगा, पानी वहाँ भरा। इसलिए आप जब भी SEPTIC TANK को देखते हैं तो उसके अंदर पानी होता है, ठीक है। तो ये ट्रैप का यूज़, ऐसे भी ट्रैप का यूज़ सिर्फ SEPTIC TANK, टैंक में ही नहीं, आपको जहाँ पर घर में जो है आपको सिंक लगे होते हैं बर्तन धोने के लिए, वहाँ पर भी लगाना चाहिए, ताकि सिंक में अगर नहीं लगाएगा तो वहाँ की गैसें जो हैं दूसरे अगर कहीं वॉश बेसिन लगा है जहाँ पर दोनों की जो है आउटलेट एक है तो उसमें भी जो है गैस, गैस जो है आ जाता है। इसलिए गुल्ली ट्रैप ज़रूर लगाना चाहिए, ठीक है। तो I hope कि आप समझ गए होंगे। कैलकुलेशन पर ध्यान दीजिए, सब चीज़ों को आप जो भी हम मैंने बताया आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें उसको याद कर लीजिए। आपको इतनी चीज़ें याद होना चाहिए, space for storage, space for digestion और स्पेस फॉर सेडिमेंटेशन कितना परसेंट होगा, तो आप इसका डिज़ाइन ईजिली कर पाएंगे, ठीक है। तो आप अगर आप एक अच्छे इंजीनियर हैं, एक अच्छे ड्राफ्ट्समैन हैं, तो आपको डिज़ाइन इसका आना चाहिए। अच्छे से डिज़ाइन कीजिए ताकि स्पेस भी बर्बाद ना हो और साथ में आपको जो है आने खर्च इकोनॉमी है जो मेरा आने वाला जो खर्च है SEPTIC TANK पर वो भी कम रहे। अगर अनावश्यक रूप से इसको बहुत बड़ा बना देते हैं तो आपके खर्च ज़्यादा होंगे, जबकि उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। क्लीनिंग इंटरवल आपका होगा, साफ कर लेना है, कुछ नहीं करना है, और इसको ध्यान से बनाया जाता है, ठीक है। तो I hope कि आप समझ गए होंगे। जो है फिर एक बार कहेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। कुछ समझ में नहीं आया तो कमेंट्स करके हमसे पूछ सकते हैं, आपके लिए एक वीडियो बना के डाला जाएगा। ज़्यादा कमेंट्स अगर आपके एक पॉइंट पर आते हैं तो आपको उस पर एक वीडियो बना के आपको सेंड किया जाएगा, आपको उसका लिंक भेजा जाएगा कि आप उसको वॉच कर सकें। तो आज के लिए इतना ही। घर पर रहें, सुरक्षित रहें। That's all.